हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 12 मई 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। अगर आप इस newspaper की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको मिलेगी Telegram पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। इन केस वो डिस्क्रिप्शन वाला लिंक फंक्शन नहीं कर रहा है तो आपको सीधा parivartan IAS academy टाइप करना है Telegram पर, उसके बाद आपको लिंक मिलेगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। आपको ये ध्यान देना है कि parivartan ias academy नाम से दो चैनल होंगे, जिसमें अभी नया जो चैनल बना है जिसमें तीन सौ साढ़े तीन सौ के आसपास सब्सक्राइबर हैं, वो वाला ज्वाइन करना है और वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगी। सबसे पहले बात करेंगे फ्रंट पेज पे। देखो, सबसे जो पिछले कुछ दिनों से डिबेट हो रही है सेडिशन लॉज को लेकर या राजद्रोह या देशद्रोह का जो कानून है उसको लेकर, और जो आईपीसी का सेक्शन 124A है इसी को लेकर यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने ये जो कानून है फिलहाल के लिए होल्ड पर रख दिया। होल्ड पर रखने का मतलब क्या कि इसके कानून के अकॉर्डिंग कोई एक्शन फिलहाल के लिए नहीं लिया जाएगा जब तक ये पूरा प्रोसीजर जो है कम, कंप्लीट नहीं हो जाता। सेंट्रल गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट में कहा था कि वो रिकंसिडरेशन कर रहे हैं इस लॉ को, और यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने समय दिया है कि सेंट्रल गवर्नमेंट इसको रिकंसिडरेशन करे। यहाँ पर बात की जा रही है, एक डेटा इंडिकेट किया गया कि नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की रिपोर्ट ये बोलती है कि अंडर सेक्शन 124A इसके अकॉर्डिंग 356 केसेस जो है रजिस्टर किए गए और इनमें से 548 पीपल जो है इन केसेस के थ्रू 548 पीपल को अरेस्ट किया गया 2015 से 2022 तक, 20 तक। लेकिन इनमें से केवल 6 केस में ही एक तरीके से कन्विक्शन हुआ या दोष सिद्धि हुआ। यहाँ पर कुछ पर्सन के एग्जाम्पल दिए गए, दिशा रवि, कश्मीरी स्टूडेंट, शर्जील इमाम और कन्हैया कुमार, जिनके अगेंस्ट ये किस तरह के केसेस जो है वो इम्प्लीमेंटेशन किए गए। खैर, ये क्यों किए गए, कैसे किए गए, कब किए गए, ये सारी चीज़ें बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, रेलेवेंट नहीं है। हमारे लिए इंपॉर्टेंट है इस सेक्शन को, इस कानून को, इस आईपीसी के लोगों को समझना कि क्या इसके अंदर प्रोविजंस है। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई पहली बात तो ये है कि सेक्शन 124A के अंदर जितने भी प्रोसीजर होंगे या जो केसेस अभी आने वाले टाइम में होंगे वो क्रिमिनल ट्रायल्स या कोर्ट प्रोसीडिंग जो है उन सबको जो सस्पेंड किया जाता है फ़िलहाल के लिए, यानी एक टेम्परेरी होल्ड कह सकते हैं आप इसको लगाया गया है। और इसके अलावा जितने भी पेंडिंग ट्रायल्स है, अपील है, प्रोसीडिंग है, इसके अकॉर्डिंग सेक्शन 124 के अकॉर्डिंग वो एक तरीके से उनको होल्ड पे रखा जाता है। इसके अलावा यहाँ पर एक आर्ग्यूमेंट किया गया कि भारत के अलग अलग प्रिजन्स के अंदर, जेल के अंदर लगभग तेरह हज़ार व्यक्ति ऐसे हैं जिनके अगेंस्ट सेडिशन प्रोविजंस का इस्तेमाल किया गया, इस कानून का इस्तेमाल किया गया। और इस कानून के अगेंस्ट सबसे ज़्यादा एलिगेशन यही लगता है कि इसका मिसयूज़ बहुत ज़्यादा होता है या इसकी मिसयूज़ की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। इसके अलावा ये भी इंडिकेशन किया गया कि भाई कोई भी नई एफआईआर भी नहीं होनी चाहिए और जब तक सेंट्रल गवर्नमेंट इसको रिकंसिडरेशन करती है, इसके बारे में एक ओपिनियन अपना एक तरीके से सुप्रीम कोर्ट के अंदर फाइल करती है उसके बाद ही इसको लेकर किया जाएगा। यानी फ़िलहाल के लिए ये चीज़ें एक तरीके से जब तक री एग्जामिनेशन नहीं होगा तब तक पूरी एक्टिविटी जो है वो होल्ड पर रहेगी। ये, ये जानकारी यहाँ पर दी गई है, ठीक है। इसके ठीक राइट हैंड साइड में जो हमारे लॉ मिनिस्टर है किरेन रिजिजू साहब, उन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दी। पहली बात तो ये बताया गया, इन्होंने बताया कि लक्ष्मण रेखा को हमें इंडिकेट करना पड़ेगा। लक्ष्मण रेखा का मतलब होता है एक लिमिट जो सेट करी जाती है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की एक बेहतरीन फीचर है कि यह एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर और जुडिशरी के फंक्शन को डिसाइड किया जाता है, डिफाइन किया जाता है या सेपरेट भी किया जाता है। इसके अलावा यहाँ पर इन्होंने कहा कि हमें रिस्पेक्ट करनी चाहिए, फॉर एग्जांपल कोर्ट को रिस्पेक्ट करनी चाहिए गवर्नमेंट की, और जैसे लेजिस्लेचर रिस्पेक्ट करती है कोर्ट की, यानी दोनों को रिस्पेक्ट करनी चाहिए एक दूसरे की। और इसमें इन्होंने कहा कि इस कानून को जब हम स्टे कर रहे हैं तो उस, उसके बाद ये स्टेटमेंट देगी। हालांकि ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी उन्होंने बहुत वेलकम किया, इवन सी पी आई एम ये तो बड़ी पॉलिटिकली एक तरीके से एक्टिव पार्टी हो गई है। इन्होंने कहा कि आ, हमें कम्प्लीटली इस जो बिना रिव्यू किए आपको इसको ख़त्म कर देना चाहिए। खैर ये एक अलग सा ओपिनियन है। अभी रिसेंट में इनके अगेंस्ट सी पी I am ने दिल्ली के अंदर जब बुलडोजर्स का इस्तेमाल किया जाता रहे, किया जा रहा था, एनरोचमेंट हटाने का जो प्रोसीजर था जिसका काफ़ी लोग विरोध भी कर रहे थे, तो सुप्रीम कोर्ट में इन्होंने पिटीशन फाइल करी। तो सुप्रीम कोर्ट ने इन्होंने पूछा था, ठीक है लोग वहाँ के अगर सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन फाइल करते तो अलग बात है, आपके कौन से फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन हुआ है ये जानकारी दी। खैर ये अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ के अपने एक ओपिनियन होते हैं, पॉलिटिकल एजेंडाज भी होते हैं इन सब चीज़ों के बीच में। खैर आगे बढ़ते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने स्लैम किया, यानी सुप्रीम कोर्ट ने ये जो सेंट्रल गवर्नमेंट का तर्क कि भाई केवल पैरडॉन पावर या माफ़ करने की जो शक्ति है केवल राष्ट्रपति के पास है, इस चीज़ को लेकर थोड़ी नाराज़गी जताई कि भाई ऐसा नहीं है, अगर ऐसा है तो फिर संविधान में दूसरे आर्टिकल्स का क्या मतलब है, गवर्नर की पावर का क्या मतलब हुआ। और ये सीधा सीधा सवाल पूछा गया है। ये जो पर्सन आप देख रहे हैं एजी पेरारिवालवन करके, बेसिकली इनका नाम जुड़ा हुआ है राजीव गांधी असाइनेशन केस से। असाइनेशन का मतलब होता है हत्या की गई थी जब, और लगभग तीस साल से ऊपर ये इशू हो चुका है। तो अब ये डिबेट ये हो रही है इस पूरे सिनेरियो को लेकर। तमिलनाडु सरकार ये चाहती है कि भाई इस पूरे मामले में इनको माफ़ कर देना चाहिए, क्योंकि एक व्यक्ति तीस साल से ऊपर जेल के अंदर रहा है, उसको सज़ा नहीं हुई है। सेंटर गवर्नमेंट ये कह रही है कि भाई अगर ये हुआ तो इससे एक रॉन्ग इनपुट जाएगा, रॉन्ग एक तरीके से मैसेज कन्वे होगा। इसी को लेकर सुप्रीम कोर्ट में डिबेट चल रही है। सेंटर गवर्नमेंट ने एक एफिडेविट फाइल किया कि पहली बात तो तमिलनाडु के गवर्नर को कोई एक्सक्लूसिव पावर नहीं है इनको माफ़ करने की। दूसरा, आ, केवल प्रेसिडेंट के पास पावर, इस चीज़ को लेकर सुप्रीम कोर्ट नाराज़ है कि भाई आपकी स्टेटमेंट है तो इसका मतलब ये है कि भारत के संविधान में जब आर्टिकल 161, 161 की अगर हम बात करते हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशनल पावर है गवर्नर ऑफ द स्टेट की कि वो कुछ केसेस में माफ़ी दे सकते हैं, तो इसका मतलब क्या हो, ये एक डेड लेटर की तरह नहीं है कि अगर आप मान लेते हैं कि भाई सारी पावर प्रेसिडेंट के साथ पास है, गवर्नर का कोई लेना देना नहीं है, तो अब तक जि, जो जितने भी गवर्नर देश के अंदर रहे हैं उन्होंने अलग-अलग इश्यूज़ पर अपना ओपिनियन दिया या माफ़ी दी है, तो भारत की आज़ादी के 70-75 ईयर में क्या जो अब तक डिसीजन लिए गए गवर्नर्स के द्वारा अंडर आर्टिकल 161, क्या वो डिसीजन नल एंड वॉइड किया जाए? और इसका मतलब तो ये है कि वो सारे डिसीजन जो अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो जाएंगे। तो ये कुछ चीज़ें हैं कि आपका जो, अ, सेंटर का जो सबमिशन है उससे हम बहुत ज़्यादा एग्री करते नहीं हैं। ये कहीं ना कहीं नाराज़गी सुप्रीम कोर्ट की कि आप इस तरह की चीज़ें करते हैं बच्चों जैसी, आपके संविधान में क्लियर कट लिखा हुआ है। खैर ये टॉपिक काफ़ी डिबेटेबल है। मैंने, अ, 2021 में या 2020 में एक क्वेश्चन हुआ था, 21 में मुझे ध्यान नहीं है, लेकिन एक क्वेश्चन हुआ था जुडिशियल कस्टडी को लेकर, काफ़ी पॉपुलर था, तमिलनाडु वाला ही केस था। तो इस तरह के क्वेश्चन को यूपीएससी पिक कर सकती है डायरेक्टली। 5 जून को आपका एग्जामिनेशन होगा और याद रखिए करंट अफेयर से भले ही कम क्वेश्चन हो, लेकिन current affair based concept wise question आपसे हो सकते हैं। तो ready for the question, direct और इनडायरेक्ट क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा, अ, साइक्लोन आसानी इस टाइम पे दुनिया में देखने को मिल रहा है, सॉरी भारत में देखने को मिल रहा है। आसानी जितना आसान लगता है ऐसा है नहीं, इसका मतलब होता है श्रीलंकन, अ, श्रीलंका के द्वारा नाम दिया गया। और एक सिंगली वर्ड है जिसका मतलब होता है रेथ या नाराज़गी, ये नाराज़ है और एक तरीके से नेमिंग करी जाती है as per world meteorological organisation और ग्रुपिंग बनाए जाते हैं अलग-अलग एरियाज़ के अंदर, फॉर एग्जांपल इंडो, अ, इंडियन ओशन के आसपास जो कंट्रीज़ है उनमें। इसके अलावा इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने कहा कि भाई ओडिशा आंध्र प्रदेश में दिक्कत कर सकता है, बारिश वारिश हो सकती है, और उसके अलावा वेस्ट बंगाल में कोई दिक्कत खास होने वाली नहीं है। तो वही फिशरमैन है जो अपने समय समय पर पीछ-, अ, एक तरीके से मछली पकड़ने ना जाए, घर पे रहे, थोड़ा सा चाय पानी पिए, ये सब चीज़ें हैं। खैर इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट या भारतीय मौसम विभाग काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज के अंडर काम करता है। ठीक है, अ, ये इसलिए कई बार यूपीएससी में आपने देखा होगा नोडल मिनिस्ट्रीज को लेकर सवाल होते हैं, तो you, you must be ready for the question. इस तरह के भी सवाल आपको देखने को मिल सकते हैं। किस डिस्ट्रिक्ट में आएगा, कितनी रफ्तार होगी, ये सारी चीज़ें नॉन रेलेवेंट है, कोई इंपॉर्टेंस नहीं इसकी। इसके ठीक नीचे जो एक, अ, डिबेट काफ़ी हो रहा है मैरिटल रेप को लेकर कि क्या मैरिटल रेप को लेकर, अ, एक तरीके से ओपिनियन होना चाहिए। मैरिटल रेप का क्या मतलब है? मैरिटल रेप, रेप की अगर आप डेफिनेशन देखेंगे, अगर कोई भी व्यक्ति फोर्सफुली एक तरीके से इंटरकोर्स करता है, फिजिकल रिलेशन बनाता है, तो वो सारी कैटेगरी के अंदर वो आता है रेप की कैटेगरी के अंदर। लेकिन मैरिटल रेप क्या है कि अगर शादी के बाद इस तरह के एलिगेशन लगे कि फोर्सफुल रिलेशन बनाया गया है, तब क्या वो मैरिटल रेप के अंदर आएगा? तो भारत के संविधान, भारत के संविधान में नहीं, सॉरी, भारत में की जो आईपीसी इंडियन पिनल कोड, उसके अंदर सेक्शन 375 है। इसके अंदर बेसिकली एक डिबेट चल रही थी दिल्ली हाई कोर्ट में कि इस मामले में दिल्ली हाई कोर्ट क्या समझती है कि क्या ये कानून जो आर्टिकल 375 देता है कि अगर एक व्यक्ति, अगर उसकी वाइफ 18 साल से ऊपर है, फिजिकल रिलेशन बनते हैं या सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है, तो उस कैटेगरी में वो रेप की कैटेगरी में नहीं आएगा, अगर फोर्सफुली भी होता है तब भी। अब इसमें डिबेट ये है, देखो एक चीज़ें अगर हम देखते हैं, दो तीन पक्ष हैं, और दिल्ली हाई कोर्ट में भी इंटरेस्टिंग बात हुई, दो जजेस की बेंच थी और दोनों का डिफरेंट ओपिनियन, तो एक खंडित जजमेंट आप देख सकते हैं, यानी स्प्लिट वर्डिक्ट आपको देखने को मिलेगा। जस्टिस राजीव सिकदार ने जो हेड कर रहे थे बेंच की, उन्होंने कहा कि स्ट्रक डाउन करते हैं इस तरह के कानून को, और कि भले ही आप मैरिटल हो लेकिन आपको परमिशन या कंसेंट ज़रूरी है। दूसरी ओर जस्टिस सी हरिशंकर ने कहा कि पहली बात तो मैरिटल रेप को क्रिमिनलाइज करने से कोई एक, तरी, एक तरीके से इसको क्रिमिनलाइज करने को लेकर प्रॉपर लेजिस्लेचर के द्वारा किया जाना चाहिए, हाई कोर्ट के द्वारा नहीं किया जाना चाहिए। दूसरा, ये कानून इतना बड़ा है, इतने डिबेटेबल है, क्योंकि इसमें सोशल, कल्चरल और लीगल एस्पेक्ट को कहीं ना कहीं इंडिकेट करना पड़ेगा, और बहुत सारी चीज़ें हैं कि 162 ईयर ओल्ड कानून को बदल देना चाहिए। देखो, सेंटर गवर्नमेंट ये बोल रही है, सेंटर गवर्नमेंट का अपना ओपिनियन है, दूसरी तरफ जो एक्टिविस्ट उनका एक अपना ओपिनियन है। सेंटर गवर्नमेंट का ये तर्क है कि इस कानून को बदलने में, इस कानून को एक तरीके से रेप की कैटेगरी में लाने से कई दिक्कत होगी। मैरिज को एक तरीके से बहुत पवित्र इंस्टीट्यूशन की तरह कंसिडरेशन किया जाता है। और दूसरा, अगर हम बात करते हैं मैरिज के पर्सपेक्टिव में, अगर हम इसको इंडिकेट करते हैं तो इस कॉन्टेक्स्ट में कोई केस कितना वेरीफाइड है या उसको प्रूव करना, ये सबसे मुश्किल काम होगा। हालांकि फोर्सफुली अगर कोई भी रिलेशन होता तो डेफिनेटली वो एक क्राइम के अंडर आता है, बट इसमें भी डिफरेंसेस है। तो ये एक ऐसा टॉपिक है जिसमें पक्ष और विपक्ष में डिबेट हो सकती है, यानी एक आर्ग्यूमेंट वाला एक तरीके से क्रिटिकल एनालिसिस जो यूपीएससी मेंस में आप इस तरह के सवाल देखते हैं उस तरह का एक टॉपिक है, उसी को लेकर यहाँ पर भी डिस्कशन किया गया। सेंट्रल गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा फेवर में नहीं है इसको क्रिमिनलाइज करने में, यानी इस सेक्शन को ख़त्म करने के पक्ष में नहीं है सेंट्रल गवर्नमेंट। इसके बाद पेज नंबर छः, क्योंकि हम लोग एडिटोरियल पढ़ते नहीं हैं, लेकिन एडिटोरियल के बारे में आपको बेसिक सा बता देंगे कि आपको एडिटोरियल कौन-कौन से आज पढ़ने हैं और क्यों पढ़ने हैं। This is the important question. सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड जो छोटा सा आर्टिकल है फ्रोजन सेडिशन, जो सेडिशन कानून को लेकर डिबेट है उसको लेकर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसको लेकर भी यहाँ पर डिस्कशन किया गया है। इसके अलावा ये जो दोनों है एंगेज नॉट डिसमिस और इंडिया की जो पेंडेमिक मॉर्टेलिटी को लेकर डिबेट हो रही है डब्ल्यू एच और गवर्नमेंट के बीच में, ये आप पढ़ सकते हैं। मैं ये नहीं कहता कि आप इतना बड़ा आर्टिकल पढ़िए, ब्रीफ में इसको पढ़ सकते हैं। एक आता है unconditional right of termination, abortion को लेकर डिबेट हो रही है, ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट है बिकॉज अभी यूनाइटेड स्टेट में भी इसको लेकर डिबेट हो रही थी और वेरियस कंट्रीज़ में इसको लेकर डिबेट है, तो ये आप पढ़िए। इसके अलावा एक आर्टिकल जो है वो हमारे फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट के द्वारा लिखा गया, from Bharat to India. Article पढ़ते टाइम हमेशा याद रखिए कि जो भी व्यक्ति लिख रहा है उसका एक पर्सनल ओपिनियन है, यानी ऐसा नहीं कि आ, सब चीज़ें उन्होंने जो कही वो परम सत्य है। आप इसको जस्ट एक ओपिनियन की तरह इंडिकेट करिए और रैशनली आर्टिकल्स को पढ़िए और सोचिए, जो अच्छा लगे उसको देखिए, नो अच्छा लगे उसको कट करिए। आगे बढ़ते हैं, पेज नंबर एट जो टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट है, पूरा बड़ा एक आर्टिकल लिखा गया है इंडस्ट्रियलाइजेशन इन तमिलनाडु's डेवलपमेंट करके। हालांकि आर्टिकल थोड़ा केस स्टडी टाइप में है, आप इसको सेल्फ स्टडी से पढ़ सकते हैं, बट मैं इसके बारे में कुछ पॉइंट्स ब्रीफ में बता दूं ताकि आपको आइडिया हो जाए कि इसके अंदर है क्या, क्योंकि जो पेज नंबर नाइन पे टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट है इकोलॉजी के पर्सपेक्टिव से, वो आर्टिकल थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। खैर, तमिलनाडु में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट में क्या हुआ, कुछ मेन मेन पॉइंट दो तीन मिनट में हम डिस्कस करेंगे। आर्टिकल बहुत लंबा है, पंद्रह मिनट भी पढ़ेंगे तब भी कंप्लीट नहीं होगा। तमिलनाडु, केरला, अगर आप देखें इंक्लूसिव डेवलपमेंट पाथ में इनकी एक अलग ट्रेजेक्ट्री रही है, और तमिलनाडु का जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है वो डायनेमिक है एज़ कंपेयर टू दूसरे स्टेट। सोशल जस्टिस बहुत इंपॉर्टेंट होता है। मॉडर्नाइजेशन को अगर हम देखते हैं, आज भी सोशल जस्टिस का मतलब क्या कि समाज के सभी हिस्सों को एक तरीके से राइट मिले, फंडामेंटल राइट्स मिले या उनको भी इक्वालिटी मिले। ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई ये कहना कि केवल लो कास्ट के जो लोग हैं या जो व्यक्ति है वही केवल मैनुअल स्क्वेंजिंग इस तरह के, यानी जो मैला ढोने की प्रथा, इस तरह की चीज़ें करेंगे। ये कहीं ना कहीं एक फंडामेंटल राइट का भी वोलेशन है और उनकी डिग्निटीज़ के अगेंस्ट भी एक तरीके से चीज़ें हैं, ये कुछ चीज़ें। इसके अलावा एम्प्लॉयमेंट और एजुकेशन का डायरेक्ट रिलेशन है। 2017 में अगर आप देखें तमिलनाडु और केरला को स्टेट ह्यूमन डेवलपमेंट में एक अच्छा परफॉर्मेंस किया। इसके अलावा वेरियस इंडिकेटर है जैसे situation assessment survey of agriculture household, ये बताती है कि तमिलनाडु एक ऐसा राज्य है जिसके अंदर रूरल पॉपुलेशन में एग्रीकल्चर का रोल बहुत कम है। ये बड़ी इंटरेस्टिंग है कि थ्री फोर्थ जो है वो वहाँ की पॉपुलेशन नॉन एग्रीकल्चर में फंक्शन करती है as compare to other part of the India. इसके अलावा तमिलनाडु के अंदर जो है TECHNICAL एजुकेशन एजुकेशन के अंदर काफ़ी एक तरीके से फोकस किया जा रहा है, खासकर हायर एजुकेशन के अंदर जहाँ पर ग्रोस एनरोलमेंट रेशियो 51.4% है। शेड्यूल्ड कास्ट में भी 39.6 है, कम है लेकिन ये भी इंक्रीज हो रहा है। ये बताता है कि देश के अंदर जो पॉलिटेक्निक में एनरोलमेंट है, प्रोफेशनल कॉलेजेस के अंदर जो एनरोलमेंट है, उसमें तमिलनाडु का एक रोल इंडिकेट हुआ है। मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर कई सारे इश्यूज़ भी है। मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ में कई सारे इश्यूज़ है। महाराष्ट्र, गुजरात और के बाद तमिलनाडु देश की थर्ड थर्ड एक तरीके से लार्जेस्ट इंडस्ट्रियल हब है। इसके अलावा टेक्सटाइल, गारमेंट या दूसरे जो कंपोनेंट है वहाँ पर एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया इसने। इसके अलावा यहाँ पर अगर आप देखेंगे, क्योंकि आ, किसी भी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में एक तरीके से स्किल का होना ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो नॉलेज बेस्ड सर्विस इकोनॉमी को डेवलप करना ये डेफिनेटली स्टेट की प्रायोरिटी थी। हालांकि इसमें भी कई सारे इश्यूज़ है, एक तो पेमेंट का कम होना, ठीक है, और दूसरा कई सारे इश्यूज़ क्या है, जैसे सप्लाई चेन डिस्टर्ब होना हो। अभी रिसेंट में इंडिया और सॉरी यूक्रेन और रशिया के बीच में जो कन्फ्लिक्ट, उस पर उसका इम्पैक्ट इंडिया पर भी पड़ रहा है। तो ये कुछ चीज़ें, क्वालिटी एम्प्लॉयमेंट नहीं है कि सैलरी बहुत कम है, लोग बीच में छोड़ जाते हैं। अगर दस हज़ार सैलरी होगी, दस हज़ार शहर में खर्चा होगा, तो फिर रह के फ़ायदा क्या है उसका। ओवरऑल सिर्फ जैसे काम चलने वाली बात है, ये कहीं ना कहीं कि उसके पास कोई सेविंग नहीं होती। इसके अलावा हमें माइग्रेंट लेबर को लेकर भी काफ़ी डिबेट होती है। इवन ये भी डिबेट होती है कि एक राज्य को अपने स्टेट के लोगों को भर्ती करना चाहिए, इसको लेकर एक और डिबेट शुरू हो जाती है। और इन सब के बीच में हमारे लिए ज़रूरी है कि हमें अपने क्लस्टर्स को या सेक्टर्स को एक तरीके से या तो सैलरीज को इंक्रीज़ करना पड़ेगा। ऑटोमेशन का फेज़ है जहाँ पर मोस्टली जो जॉब्स है वो एक तरीके से ऑटोमेटिक हो रही है, ये एक बड़ा सेक्टर है। यानी एमएसएमई सेक्टर को, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को जॉब क्रिएट करनी पड़ेगी अगर हमें मैक्रो और माइक्रो इकोनॉमिक्स को जो है कहीं ना कहीं इंडिकेट करना है। तो ये जो इम्पैक्ट अभी हो रहे हैं उसको लेकर सॉल्यूशन एंड चैलेंजेस पर जो हमें फोकस करना पड़ेगा, उन्हीं सब चीज़ों को लेकर बताया गया। बहुत लंबा चौड़ा आर्टिकल है, मैं पर्सनली रिक्वेस्ट करूँगा कि आर्टिकल अगर आप पढ़ पाते हैं सेल्फ स्टडी से तो पढ़िए, अदरवाइज एक ब्रीफ सा मैंने थोड़ा सा बताया क्योंकि इसको ब्रीफ में करना भी अपने आप में चैलेंज है। इसके बाद ये जो टॉपिक है पेज नंबर नाइन पे, this is very important, shallow and deep ecology. ये क्या है, इकोलो इको इकोलॉजी और उसको लेकर एक स्टडी या उसको लेकर एक अंडरस्टैंडिंग जो है। यहाँ पर आप देख रहे हैं फोटोग्राफ, ये फोटोग्राफ कोई ऐसा नहीं किसी आप आ, एक तरीके से आ, किसी आइस वाले प्लेसेस के अंदर जहाँ पर बर्फ़ गिरती है, नहीं, दिल्ली की यमुना नदी है और यमुना नदी में आप देखिए ये झाग के सिंबल्स है और ये इंडिकेट करता है कि पोल्यूशन लेवल अपने पीक पर है। अगर आप यमुना नदी को ये देख लेंगे दिल्ली में तो आपको ऐसा लगेगा कि यमुना नदी नहीं है, ये कोई गंदा नाला है और उस तरीके से इंडिकेट करती है। खैर, इन सब के बीच में डिबेट हो रही है सेलो और एक तरीके से डीप इकोलॉजिज्म को लेकर। क्या है ये, इन दोनों में डिफरेंस क्या है? बेसिकली एक फिलोसफी है अंडरस्टैंड करने को लेकर कि एक फैशनेबल चीज़ें करना कि ठीक है पोल्यूशन हो रहा है, रिसोर्स ख़त्म हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक हो जाएंगे, ये है सेलो इकोलॉजिज्म। और डीप क्या है कि अगर हम अपने कानूनों को स्पेसिफिक बदलाव करें, इम्प्लीमेंटेशन करें पॉलिसीज़ को, तो जो एनवायरनमेंट को हम नुकसान पहुंचा रहे हैं ना, इसको कम कर सकते हैं। आज आप नेचर के साथ खेलेंगे, कल नेचर आपके साथ खेलेंगे, खेलेगी, तब उसका इम्पैक्ट जो है वो उसको इंडिकेट करता है। जैसे कई बार हम देखते हैं जो हमारे माउंटेन स्टेट्स हैं या फिर हिली स्टेट्स हैं, वहाँ पर कंस्ट्रक्शन किया जाता है। हालांकि कंस्ट्रक्शन भी ज़रूरी है, लेकिन सस्टेनेबल ना होने की वजह से कई सारे इश्यूज़ क्रिएट होते हैं। तो डीप इकोलॉजिज्म जो है बिलीव करता है कि हमारा जो ह्यूमंस का रिलेशन जो चेंज हो रहा है नेचर के साथ, और इसमें ये रिजेक्ट करते हैं कि जो सेलो अप्रोच है कि कोई दिक्कत नहीं, इंजॉय करो सब जो चीज़ें, या एक तरीके से एनवायरनमेंट को डिस्ट्रक्शन करें मॉडर्न सोसाइटीज़ के अंदर, ये इंडिकेट नहीं है। नैरो फोकस ये करता है कि पोल्यूशन कंजर्वेशन मूवमेंट ये कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। लेकिन एक्चुअल में अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो ये जो अप्रोच है सेलो वाली, इसको हमें छोड़कर डीप इकोलॉजिज्म पर फंक्शन करना चाहिए। लॉन्ग टर्म इफेक्ट क्या होंगे क्लाइमेट चेंज को लेकर, इसको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। और एक्सट्रीम एंड एक्सट्रीम फ्रिक्वेंट जो प्रोलॉन्ग्ड इम्पैक्ट हो सकते हैं क्लाइमेट चेंज को, उसको लेकर हमें फोकस करना पड़ेगा। एनवायरमेंटल फिलोसफी, इसके अलावा रिलेशनशिप जो नेचर और ह्यूमंस के बीच में है, उसको भी हमें अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। स्टाइल ऑफ इकोलॉजिज्म का जो कंसेप्ट है ये कहाँ से आया? 1970 में नॉर्वे के फिलोसफर है एर्ने नाइस करके, इन्होंने एक स्टेटमेंट दी कि पॉपुलर पॉल्यूशन और कंजर्वेशन मूवमेंट के बीच में एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन को लेकर एक प्रॉपर स्टडी होनी चाहिए। और जब इकोलॉजिकल कंसर्न को लेकर ये स्टडी हुई तब उन्होंने कहा कि हर एक इंडिविजुअल का अपना रोल होता है क्लाइमेट के अंदर या इस नेचर के अंदर, और अगर वो इसको अंडरस्टैंड करता है या किस तरीके से अंडरस्टैंड करता है उसी के ऊपर ये आ, कहीं ना कहीं इंडिकेट करता है। दोनों स्टाइल ऑफ इकोलॉजिज्म का अपना अपना एक तर्क है। फॉर एग्जांपल अगर आप देखते हैं जो सेलो पर्सपेक्टिव में सोचते हैं कि कोई दिक्कत नहीं है एनवायरनमेंट से, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, रिसोर्स ख़त्म और इससे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो डीप पर्सपेक्टिव में बात करते हैं तो उसमें ये माना जाता है कि भाई हर फैक्टर जो है उसको अगर हम एनवायरनमेंट को, इकोलॉजी को, नेचर को प्रोटेक्ट नहीं कर पाए तो नेचर हमें प्रोटेक्ट कैसे करेगा, ये एक सवाल है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स का लगातार इंक्रीज होना या उसको अनलिमिटेड इंक्रीज होना, ये कहीं ना कहीं इंडिकेट करता है कि हमें डीप इकोलॉजिकल इकोलॉजिकल बिलीव्स की तरफ फोकस करना चाहिए। फॉर एग्जांपल इसमें भी डिबेट है, जैसे अमेरिका जो है दुनिया की पाँच परसेंट अब आबादी रहती है, लेकिन वहाँ पर एनर्जी कंजप्शन की बात करते हैं तो दुनिया की सत्रह परसेंट एनर्जी कंज्यूम करते हैं। दुनिया की अगर हम बात करते हैं जो लो इनकम या मिडिल इनकम कंट्रीज है वहाँ का जो कंजप्शन लेवल है वो बहुत कम है, कार्बन डाइऑक्साइड का कम से कम एमिशन करते हैं, लेकिन ये तो फुल एक तरीके से एमिशन करते हैं। और भारत जैसे देशों कहते हैं कि भाई आपको कम करना है, इक्वल ट्रीटमेंट होना चाहिए, और इसी को लेकर फिर डिबेट होती है क्लाइमेट जस्टिस वैसी चीज़ों की। तो आज के टाइम पे हमें अपने लाइफस्टाइल को बदलने की ज़रूरत है। हमें एक तरीके से आर्टिफिशियल चीज़ें कर रहे हैं, जैसे कमर्शियल फार्मिंग में मीट को प्रिजर्व करना फॉरेस्ट एरियाज़ के अंदर, आर्टिफिशियल फैटिंग ऑफ एनिमल्स इस तरह के, या ट्रांसपोर्ट सिस्टम को रीशेप कर रहे हैं इंटरनल कंबस्टन इंजन्स के थ्रू। इनके बजाय हमें अपने लाइफस्टाइल को चेंज करना पड़ेगा, डीप इकोलॉजिकल शिफ्ट में फोकस करना पड़ेगा कि पोल्यूशन और जो कंजर्वेशन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं तो आने वाले समय में आपको सांस लेने तक में दिक्कत हो जाएगी। तो TECHNICAL स्किल और इंटरवेंशन के थ्रू आपकी एक इकोलॉजिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और अगर इकोलॉजिस्ट इस चीज़ को रिजेक्ट करते हैं इस पर्सपेक्टिव में कि भाई आपके जो सेलो पर्सपेक्टिव में आप सोचते हैं, बहुत नैरो माइंड से आप सोचते हैं, तो इस पूरे सिनेरियो में अपने आप को रीएवोल्यूट करने की ज़रूरत है। और एक जो डॉक्ट्रिन आती है सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट की, जो अच्छा होगा वो जी जाएगा, उस तरह की फिर कन्फ्लिक्ट होने शुरू हो जाएंगे। इसके लिए ज़रूरी है कि आप इकोलॉजी, एनवायरनमेंट, बायोडाइवर्सिटी इनके बीच में एक बैलेंस क्रिएट करें। जैसे सोशलिज्म, एनार्चिज्म, फेमिनिज्म, कंजर्वेटिज्म, इन सब के बीच में अलग अलग थ्योरीज हैं। तो हमें चाहे वो पॉलिसी फ्रेमर्स हों या पॉलिसी इम्प्लीमेंटेशन हो, इन सब के बीच में एक बैलेंस क्रिएट करते हुए इसको लेकर एक प्रॉपर अपने डिसीजन को स्ट्रेंथन करना पड़ेगा, डिसेंट्रलाइज करना पड़ेगा। यानी अगर ऊपर से सेंट्रल गवर्नमेंट से डिसीजन लेता है तो ग्रामीण स्तर तक उसका प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन हो, डिसीजन मेकिंग की एक प्रॉपर चेन होनी चाहिए। और इन सब के बीच में हमें अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि जो ओवर डेवलप्ड नेशन है या अंडर डेवलप डेवलप्ड नेशन है, इनके बीच में डिफरेंस होंगे। और उसी के बेसिस पर यहाँ पर इंडिकेट किया जा रहा है कि अगर हम यहाँ पर चीज़ों को ऑब्जर्व नहीं करेंगे, डिफरेंस को अंडरस्टैंड नहीं करेंगे और केवल सेलो अप्रोच फॉलो करेंगे, तो भाई आने वाले टाइम में क्लाइमेट को लेकर जो सिर्फ डिबेट हो रही है वो इम्पैक्ट भी करेगी। इसके अलावा यहाँ पर पेज नंबर 10 के अंदर अगर हम बात करते हैं तो सुप्रीम कोर्ट के एक एडवोकेट है, इन्होंने कहा कि क्योंकि अब वन टू फोर पर कुछ समय के लिए होल्ड रख दिया सुप्रीम कोर्ट ने, अब बेल भी इसको लेकर अप्लाई की जा सकती है। वो सारी चीज़ें डिबेटेबल है कि बेल को लेकर अप्लाई होगा नहीं होगा, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं इंडिकेट किया जाता है कि प्रोन टू मिसयूज़ है। और कई इवन अगर आप बात करेंगे इसमें अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, इन्होंने भी कहा कि भाई इसके मिसयूज़ होने की पॉसिबिलिटी में कोर्ट जा सकते हैं। तो मिसयूज़ की बात जो है वो सरकार भी कहीं ना कहीं इंडिकेट करती है कि इसमें मिसयूज़ की पॉसिबिलिटी है। जैसे फार्मर्स के राइट को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने आ, होल्ड किया था, इसी तरीके से सेडिशन लॉ को भी होल्ड किया गया। इसके अलावा आ, ये जो मैरिटल रेप वाली जो इशू है इसको फिर से यहाँ पर मेंशन किया गया है। Central concern on marital rape is legitimate, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट का जो कंसर्न है वो लेजिटिमेट है, वो सही है, वाजिब एक कंसर्न है। और अगर आप लास्ट में देखेंगे भी, जैसे यहाँ पर बताया गया कि भाई डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट 2005 में ये क्लियर कट बताया गया कि डोमेस्टिक वायलेंस है क्या, physical, sexual, verbal and emotional abuse. Parliament में सरकार ने बताया था कि सेंटर गवर्नमेंट फ़िलहाल के लिए इसके बारे में नहीं सोच रही कि इसको एकदम से एक तरीके से स्टक डाउन करना है, क्योंकि ये एक ऐसा इशू है जो प्रॉपर कंसल्टेशन होगा, ठीक है। और ये आरोप लगाना कि जितनी भी मैरिज है, जितनी भी शादियां हैं वो वायलेंट है, ये भी सही नहीं, जनरलाइज नहीं कर सकते, तो दोनों एक डिबेटेबल है। खैर आने वाले समय में पता चलेगा इसको लेकर क्या इम्पैक्ट हो सकते हैं। इसके अलावा पेज नंबर 11 पर या पेज नंबर 11 पर अगर हम बात करें तो भारत के प्रधानमंत्री नेपाल जाएंगे और नेपाल में बुद्ध पूर्णिमा के दिन एक इम्पोर्टेंट इवेंट होने वाला है, क्योंकि नेपाल में बहुत इंपॉर्टेंट प्लेस है बुद्धिज़्म को लेकर लुम्बिनी, और वहाँ पर जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर आप फोटोग्राफ देख रही है नेपाल के एम्बेसडर शंकर प्रसाद शर्मा, और इन्होंने बताया कि हम इस विजिट को सक्सेसफुल बनाना चाहते हैं। इंडिया और नेपाल के जो रिलेशन है वो हम डेफिनेटली एक तरीके से इसको कंसिडरेशन करते हैं। भारत और भारत के लोगों का जो समर्थन रहा है, चाहे वो कनेक्टिविटी को लेकर हो, DEFENCE, post earthquake earthquake rescue, यानी जो दो हज़ार आई थिंक पंद्रह में भूकंप आया था उसके बाद रिलीफ और रिकंस्ट्रक्शन को लेकर हो, हम उसका धन्यवाद करते हैं। और इंडिया भी फोकस फोकस करता है बुद्धिस्ट कम्युनिटी को लेकर, और बुद्धिस्ट सर्किट एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेस है, लुम्बिनी एक इम्पोर्टेंट पार्ट है कि भारत ये चाहता है कि जितने भी इम्पोर्टेंट बुद्धिज़्म प्लेसेस है उनको कनेक्ट कर दिया जाए ताकि दुनिया भर के जो टूरिस्ट है वो इंडिया के अंदर आए। बुद्धिज़्म जो डोमिनेटेड है साउथ ईस्ट एशिया के अंदर, तिब्बत के अंदर, और इंडिया की जो कोर स्ट्रेटजिक कंसर्न है उसके अंदर भी इंडिकेट किया जाता है। इसके अलावा यहाँ पर एक बुक जो है लॉन्च करेगी वाइस प्रेसिडेंट साहब के द्वारा, और इसमें भारत के प्राइम मिनिस्टर की 20 सालों की जो एक तरीके से सरकार के प्रमुख के रूप में, चाहे सीएम हो या प्राइम मिनिस्टर हो, उनके बारे में मेंशन किया गया। इस बुक का नाम देख लेते हैं क्या इनका नेम है और क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट जो स्पीच के अंदर बोले गए हैं उन पॉइंट्स के ऊपर भी हम लोग देखेंगे। तारीफ़ करी गई वो इंपॉर्टेंट नहीं है, तारीफ़ डेफिनेट सी बात है, जब उनके बारे में बुक को रिलीज़ करें तो तारीफ़ करेंगे, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं जो हमारे लिए एग्जाम परस्पेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है। बुक का नाम है Modi at twenty dreams meet delivery, a collection of essays on Mister Modi on his completion of twenty years of helming government, chief minister of Gujarat as well as prime minister of India. ठीक है, तो ये इन्होंने इंडिकेट किया कि भाई एक ये बुक आई है और इसके 20 सालों के बारे में जो प्रधानमंत्री के कार्यकाल रहा है उनके बारे में जानकारी दी गई कि पी सी एम और पीएम के का जो उनका कार्यकाल था उसके बारे में इंडिकेट करती है।
अब बात करते हैं, सबसे पहले यहाँ पर बताया गया वॉइस प्रेसिडेंट साहब के द्वारा तीन वर्ड्स इस्तेमाल किए गए कि उनका जो मंत्र है रिफॉर्म, परफॉर्म और ट्रांसफॉर्म, ये अपने आप में इंटरेस्टिंग है। ये जो लाइंस होती है, टैग लाइंस होती है, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं अपने एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से। इसके अलावा अगर आप इन्होंने बताया कि एक वर्कर से कैसे प्राइम मिनिस्टर तक की उनकी जर्नी जो वो अपने आप में इम्पोर्टेंट है। वेरियस फैक्टर्स के अंदर क्लीननेस को लेकर Swachh Bharat machine, bill mission building toilets या पोर्टेबल वाटर जल जीवन मिशन हो, उज्ज्वला योजना हो, या एक तरीके से जो इलेक्ट्रिसिटी को लेकर स्कीम है वो सारी स्कीम के बारे में मेंशन किया गया। इंटरनेशनल रिलेशन के पर्सपेक्टिव से बताया गया कि भारत का जो फोकस है वो डेफिनेटली एक लीडरशिप के रूप में हम लोग उभरे हैं। दूसरा, इंडिया ने टेररिज्म को एक इंटरनेशनल फॉर्म पर जो है इशू रेज किया है, इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट किया है, बेस्ट प्रैक्टिस एंड टेक्नोलॉजी को डिफ, जो डिफरेंट वर्ल्ड में यूज़ की जा रही है उसको इंडिकेट किया है। Vande Bharat mission, operation Ganga, operation Devi Shakti, ये कहीं ना कहीं इंडिकेट करता है कि भारत अपने नागरिकों को बचाने के लिए हमेशा तत्पर रहता है। वंदे भारत मिशन जो कोविड में फंसे थे उनको बाहर निकालने के लिए, ऑपरेशन गंगा जो यूक्रेन में फंसे थे उनको लेकर को लेकर, ऑपरेशन देवी शक्ति यानी अफगानिस्तान में जो भारत के नागरिक फंसे थे उनको बाहर निकालने में भारत का जो रोल है या जो ऑपरेशन चलाए गए थे उनके बारे में मेंशन किया गया। इसके बाद बात करेंगे पेज नंबर ट्वेल्व पर, और पेज नंबर बारह पे दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड जो न्यूज़ है वो है बीवी दोषी, इनको रॉयल गोल्ड मेडल मिला है। ये बेसिकली एक आर्किटेक्चर है, आर्किटेक्ट है और इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है आर्किटेक्चर के पर्सपेक्टिव में। तो इनको आ, इनका पूरा नाम है बाल कृष्ण कृष्णन बाल कृष्णा विठल दास दोषी और इनको प्रेस्टिजियस रॉयल गोल्ड मेडल 2020 दिया गया है। ये माना जाता है कि भाई आर्किटेक्चर में ये हाईएस्ट अवार्ड है, तो ये दिया है royal institute of British architecture ने और साइमन अल्फोर्ड ने ये प्रेजेंट किया उनके घर पर अहमदाबाद में। ये कुछ जानकारियाँ दी गई। 94 ईयर ओल्ड आर्किटेक्चर है। इसके अलावा ये अगर आप देखेंगे तो ये डेफिनेटली एक गेम चेंजर अवार्ड्स है। तो इस तरह के क्वेश्चन जो है मोस्टली जो STATE PCS होते हैं, इवन यूपीएससी में भी पूछे जा सकते हैं। रेडी फॉर द क्वेश्चन, इस तरह के छोटे छोटे लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद यहाँ पर बात की जा रही है कैलाश सत्यार्थी जो कि नोबेल पीस प्राइज विनर है। इन्होंने कहा कि हमें सोशल प्रोटेक्शन को बिल्ड करना पड़ेगा और बेसिकली ये वेरियस इश्यूज़ को लेकर डिस्कशन कर रहे थे। खासकर ये इन्होंने बताया कि हमें लो इनकम नेशन के अंदर खासकर बच्चों के लिए और महिलाओं के लिए एक मैकेनिज़्म को सेट करना पड़ेगा। सबसे पहले बताया गया कि जो कैलाश सत्यार्थी उन्होंने कहा कि जो काम करते रहते हैं महिलाओं के राइट्स को लेकर, बच्चों के राइट्स को लेकर खासकर, तो fifth global conference on the elimination of child labour organise की जाएगी इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा डरबन के अंदर, डरबन साउथ अफ्रीका के अंदर। इसके अलावा इन्होंने कई सारे इश्यूज़ को रेज किया, जैसे हमें इंटरनेशनल सोशल मैकेनिज्म को फॉलो करना पड़ेगा ताकि जितने भी महिलाएं हैं, जितने भी प्रेग्नेंट वुमेन हैं या खासकर लो इनकम कंट्रीज़ में, उनको लेकर एक कैंपेन लॉन्च हो। और इसको लेकर उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं केवल नोबेल प्राइज़ विनर से ही बातचीत हो, इंटरनेशनल सोशल प्रोटेक्शन मैकेनिज्म पर काम करना पड़ेगा। जैसे भारत के अंदर MNREGA, mid day meal, conditional cash transfer, ये कुछ स्कीम है जो इम्पोर्टेंट है, लेकिन अभी भी हमें वेरियस प्रॉब्लम जैसे चाइल्ड लेबर है, चाइल्ड सेफ्टी है, ट्रैफिकिंग है या वुमेन को एम्पावर करने, इस तरह के इश्यूज़ को लेकर भी काम करना पड़ेगा। इन्होंने बताया कि हमने एक सर्वे किया जिसमें fifty three million dollar annually पे अगर हम बात करते हैं तो सोशल प्रोटेक्शन को इंडिकेट करता है कि इसके थ्रू हम सोशल प्रोटेक्शन पर काम कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर इन्होंने बताया कि भाई चाइल्ड लेबर के पर्सपेक्टिव में या अभी कुछ रिपोर्ट्स है, जैसे वर्ल्ड बैंक ने कहा कि कोविड नाइन्टीन की वजह से 200 मिलियन एडिशनल लोग जो है वो एक तरीके से क्रॉनिक पॉवर्टी के अंदर चले गए हैं। इसी तरीके से रशियन इन्वेजन के बाद 60 मिलियन और, यानी टोटल 260 मिलियन पीपल जो है वो पावर्टी के अंदर चले गए। अब इसका इम्पैक्ट क्या होता है कि फोर्स लेबर होगा, ट्रैफिकिंग होगी, इस तरह की चीज़ें भी देखने को मिलती है। इवन ये थोड़ा हैरान रह गए जब यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल ने कहा कि हम लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो गोल यूनाइटेड नेशन में जो गोल थे, जिसमें सत्रह गोल और वन सिक्सटी नाइन सब गोल जो दो हज़ार तीस तक अचीव करने, इसकी तरफ आगे नहीं बढ़ रहे हैं, ये इनको अचीव करने की तरफ आगे नहीं बढ़ रहे हैं। इसके अलावा इन्होंने कहा कि जी सेवन जी ट्वेंटी जैसे प्लेटफॉर्म पर हमें बातचीत करनी पड़ेगी। G seven basically developed country का ग्रुप है, जी ट्वेंटी जो है वो दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी जो ट्वेंटी उनके बारे में ग्रुप है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो उन्होंने कहा कि आ, हमें इस चीज़ को लेकर एक कमिटमेंट शो करना पड़ेगा कि 2025 तक चाइल्ड लेबर को हम कंप्लीट एडिक्ट कर पाएँ, कंप्लीटली ख़त्म कर पाएँ। इसके अलावा पेज नंबर तेरह वर्ल्ड अफेयर में क्या चला। देखो वर्ल्ड अफेयर में बहुत पर्टिकुलर कोई न्यूज़ तो नहीं है, लेकिन छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी। फॉर एग्जांपल श्रीलंका के जो सेंट्रल बैंक के चीफ है, इन्होंने कहा कि भाई इकोनॉमी बहुत ब्रिंक पर है, बहुत ऐसे कॉर्नर पर है कि कोलैप्स कर सकती है श्रीलंका की, और अगर पॉलिटिकली स्टेबिलिटी को रिस्टोर नहीं किया गया तो इकोनॉमी ऐसे कोलैप्स करेगी जिसको संभालना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसके ठीक नीचे एक न्यूज़ है, यूनाइटेड किंगडम ने कहा कि अगर आपके ऊपर कोई दिक्कत आई स्वीडन को कि हम आपके आपको उस अटैक से सेव करेंगे। खैर वेस्टर्न कंट्रीज़ के इस तरह के स्टेटमेंट अपने आप में इंटरेस्टिंग है। रिसेंट में इंडिया और नॉर्डिक कंट्रीज़ के बीच में समिट हुई थी, तो स्वीडन और फिनलैंड भी उसका इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसके अलावा दोनों कंट्रीज़ बड़ी इंटरेस्टेड है कि नाटो को ज्वाइन करें। रशिया ने कहा कि भाई नाटो को ज्वाइन करोगे तो आपको भी दिक्कत हो सकती है। खैर, ये सब चीज़ों के बीच में वर्ल्ड अफेयर से हम थोड़ा आगे निकलते हैं। बिजनेस सेक्शन में, इकोनॉमी में अर्थव्यवस्था एक तरीके से कितनी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे, आ, सबसे पहले बताया कि इन्फ्लेशन एक बिगेस्ट चैलेंज बन चुकी है, यानी मुद्रास्फीति कंटिन्यू एक बड़ी इशू है। अगर आप ये फोटोग्राफ में देखेंगे, एक सौ तीस रुपये किलो आपको टमाटर मिल रहे हैं। एक सौ तीस रुपये किलो टमाटर खाने से अच्छा आप फ्रूट खा सकते हैं। लेकिन ये है कि अगर इतनी महंगाई है तो ये डेफिनेटली एक सीरियस कंसर्न है, हमें सोचना पड़ेगा कैसे हम इसको रिड्यूस कर सकते हैं। तो रशिया और यूक्रेन का जो वॉर है उसके बाद दो बहुत सीरियस इन्फ्लेशन राइज हुए। पहला एक तो एनर्जी इन्फ्लेशन और दूसरा फूड क्राइसिस, ये एक बड़े लेवल पर आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा यहाँ पर यह बताया गया कि भाई लगातार रुपये की जो वैल्यू गिर रही है एज कंपेयर टू डॉलर, तो इसके क्या रीज़न जब सरकार से पूछा गया तो उन्होंने बताया कि ऐसा नहीं कि रुपये कमज़ोर हो रहा है, बल्कि डॉलर स्ट्रॉन्ग हो रहा है, ये एक रीज़न है। और ये बेसिकली एक स्पिल ओवर इफेक्ट है, यानी ऐसा बिल्कुल नहीं है कि हमारा रिजर्व कम हो रहा है या करेंसी जो है वो आउटफ्लो, लोग जो इन्वेस्टमेंट कर वो बाहर निकाले, ऐसा नहीं है, बल्कि डॉलर जो है वो स्ट्रॉन्ग हो रहा है, डॉलर की डिमांड स्ट्रॉन्ग हो रही है। और इसके अलावा बताया गया कि हमारे पास पर्याप्त फॉरेक्स रिजर्व है, कोई दिक्कत नहीं, अठारह महीने तक का इंपोर्ट हम लोग कर सकते हैं और फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर भी उतना ही है, एफ डी आई भी उतना ही है। तो ये बेसिकली दिक्कत सरकार ने कहा है कि भाई डॉलर अपने आप में स्ट्रॉन्ग हो रहा है डिमांड की वजह से, ऐसा नहीं है कि हमारे यहाँ पर कोई दिक्कत है, तो इसके बारे में बताया गया। खैर, आज के the Hindu news analysis में इतना ही, धन्यवाद। और कोई सवाल तो नहीं है, लेकिन अगर आपका कोई ओपिनियन है वो भी आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।